नमस्कार, आप देख रहे हैं RJ News और मैं आपके साथ सिमी दानी। मंत्रियों और नेताओं के दौरे के दौरान प्रशासनिक तंत्र का किस तरह दुरुपयोग होता है, इसका जी जागता उदाहरण छत्तीसगढ़ का बिलाईगढ़ विधानसभा क्षेत्र बना हुआ है। आपको बता दें कि बिलाईगढ़ SDM के आदेश की कॉपी सोशल मीडिया में काफ़ी वायरल हो रही है। आइए हम आपको बताते हैं पूरा मामला क्या है। मुख्यमंत्री bhupesh abghel 3 सितंबर को छत्तीसगढ़ में सारंगढ़-बिलाईगढ़ नवगठित जिला का शुभारंभ कर प्रदेशवासियों को महत्वपूर्ण सौगात देने 11 बजे सारंगढ़ के खेल भाटा मैदान जाएंगे, जिसकी तैयारी के लिए सभी प्रशासनिक अधिकारी लगे हुए हैं। इस कार्यक्रम में भीड़ ज़्यादा से ज़्यादा जुटाने के लिए बिलाईगढ़ के चर्चित अनुविभागीय अधिकारी यानी SDM kl Sori 29 अगस्त 2022 को एक आदेश जारी करते हैं। इस आदेश की कॉपी बिलाईगढ़ विधानसभा क्षेत्र के लोगों के व्हाट्सएप ग्रुप में भी नजर आ रही है। बिलाईगढ़ SDM KL Sori आदेश जारी करते हुए लिखते हैं कि मुख्य कार्यपालन अधिकारी जनपद पंचायत बिलाईगढ़ को लिखते हैं कि सभी ग्राम पंचायतों में पाँच-पाँच वाहनों को ग्राम पंचायतों के सचिवों के माध्यम से भेजवाना है और जिसमें वाहन क्रमांक, मालिक का नाम, वाहन चालक का नाम, मोबाइल नंबर, वाहन में बैठने वालों की संख्या, ये पूरी जानकारी होगी। सरसीवा क्षेत्र में 10 गाड़ियों की संख्या होगी और 5000 नागरिक कार्यक्रम में शामिल होंगे। आगे वे अपने आदेश में लिखते हैं कि राजीव युवा मितान क्लब के सदस्यों को बस में बैठाकर कार्यक्रम स्थल तक पहुंचाना है और सरसीवा क्षेत्र से 500 बाइक रैली तैयार करवानी है और सरपंचों से पानी पाउच की व्यवस्था करवाना एवं उनकी गाड़ियों में रख रखाव मुख्य कार्यपालन अधिकारी जनपद पंचायत बिलाईगढ़। आगे वे लिखते हैं कि प्रत्येक सचिव से गाड़ी के लिए स्टिकर बनवाना जिसमें लिखा होगा माननीय मुख्यमंत्री छत्तीसगढ़ शासन के द्वारा सारंगढ़-बिलाईगढ़ जिला बनाए जाने पर आभार, स्वागत, अभिनंदन, विनीत ग्राम पंचायत विकासखंड बिलाईगढ़। KL Sori आगे अपने आदेश में लिखते हैं कि ग्राम पंचायतों के सरपंच एवं पंचों की शत प्रतिशत उपस्थिति आवश्यक है। SDM KL Sori मुख्य नगर पालिका अधिकारी नगर पंचायत बिलाईगढ़ को आदेश में लिखते हैं कि बाइक रैली में 500 बाइक को तैयार कर रैली में शामिल कराना, नगर पंचायत के निवासियों को डीजे के माध्यम से लगातार सूचना जारी कर सारंगढ़-बिलाईगढ़ नवीन जिला बनाने पर माननीय मुख्यमंत्री छत्तीसगढ़ शासन एवं संसदीय सचिव छत्तीसगढ़ शासन का आभार कर लगातार नारेबाजी करवाना है। आपको बता दें कि बिलाईगढ़ SDM का कहना है कि bhupesh abghel जिंदाबाद, चंद्रदेव राय जिंदाबाद के नारे लगते रहने चाहिए।
नगर पंचायत भटगांव के मुख्य नगर पालिका को भी आदेश जारी करते हुए KL Sori कहते हैं कि 500 बाइक को तैयार कर रैली में शामिल कराना, नगर पंचायत के निवासियों को डीजे के माध्यम से लगातार सूचना जारी कर सारंगढ़-बिलाईगढ़ नवीन जिला बनने पर मुख्यमंत्री और संसदीय सचिव का को आभार करते हुए नारेबाजी करवाना है और 5000 आम नागरिकों की व्यवस्था कराने का भी उन्होंने आदेश दिया है और यही आदेश सोशल मीडिया में लगातार चर्चा में बना हुआ है। bilaigarh SDM KL Sori इससे पहले कई मामलों में चर्चा में बने हुए थे और RJ News लगातार उनकी खबरें इस सिलसिले में प्रकाशित भी कर रहा था। इसके बाद bilaigarh SDM KL Sori को बलौदा बाजार भाटापारा ट्रांसफर कर दिया गया, लेकिन दोबारा फिर से वे bilaigarh SDM के तौर पर वापस लौटे हैं और चर्चा में बने हुए हैं। इस रैली में खाद्य निरीक्षक बिलाईगढ़ को भी आदेश जारी करते हुए वे लिखते हैं कि बिलाईगढ़ भट भटगांव सचिवों के व्यापारियों का रोड शो के दौरान शत प्रतिशत स्वागत के लिए उपस्थित होना है और राशन दुकानदारों के सभी सदस्यों को रोड शो के दौरान स्वागत में उपस्थित कराना उनकी जिम्मेदारी होगी। वह अपने अपने साधन से कार्यक्रम स्थल तक जाएंगे, जिसको लेकर भी KL Sori ने आदेश जारी किया है। SDM KL Sori तहसील बिलाईगढ़ भटगांव को भी आदेश जारी करते हुए या एक तरीके से कहते हैं दबाव बनाते हुए लिखते हैं कि क्रेशर संचालकों को भी शत प्रतिशत रोड शो के दौरान उपस्थित रहना है और कोटवारों को भी बाइक रैली में शामिल कराने का आदेश जारी हुआ है उनके द्वारा। इस कार्यक्रम में SDM KL Sori ने शासकीय महाविद्यालय बिलाईगढ़ भटगांव सोना खान को भी आदेश जारी करते हुए लिखा है कि बिलाईगढ़ भटगांव आईटीआई और सोना खान के बच्चों को भी शत प्रतिशत उपस्थित रहना आवश्यक है। बता दें कि bilaigarh SDM का आदेश की कॉपी सभी के लिए हंसी का पात्र बनी हुई है कि आखिर किसके दबाव में उनके द्वारा ये आदेश निकाला जा रहा है। और इस आदेश की कॉपी लगातार सोशल मीडिया में वायरल होने के बाद छत्तीसगढ़ के पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंह ने भी अपने Twitter अकाउंट में ट्वीट करते हुए लिखा है कि छत्तीसगढ़ में अंधेर नगरी चौपट राजा की कहावत चरितार्थ हो रही है। आगे रमन सिंह लिखते हैं कि bhupesh abghel जी तीन तारीख को सारंगढ़-बिलाईगढ़ जा रहे हैं। पूरा प्रशासन जनता के काम छोड़कर तख्ती लेकर खड़े होने, भीड़ जुटाने, सब्जी पूरी की व्यवस्था करने में जुटा हुआ है। रमन सिंह के ट्वीट के बाद bilaigarh SDM KL Sori दोबारा 30 अगस्त 2022 को फिर से अपने पुराने आदेश को निरस्त करते हुए एक आदेश जारी करते हैं।
कि 29 अगस्त के द्वारा मुख्यमंत्री महोदय छत्तीसगढ़ शासन के नवीन जिला सारंगढ़-बिलाईगढ़ में प्रवास के संबंध में आवश्यक व्यवस्था हेतु जो आदेश जारी किया गया था उसे अपरिहार्य कारणों से तत्काल प्रभाव से निरस्त किया जाता है। मतलब जो पिछला आदेश जारी किया गया था उस आदेश को निरस्त कर दिया गया है। इसको लेकर बिलाईगढ़ क्षेत्र के एसडीएम काफ़ी चर्चा में भी बने हुए हैं। अब देखना यह है कि आदेश जारी होने के बाद क्या bilaigarh SDM भीड़ जुटा पाते हैं, पूरी सब्जी की व्यवस्था कर पाते हैं या नहीं, यह तो 3 सितंबर को ही देखने वाली बात होगी। अभी तक के लिए बस इतना ही। आगे की खबरों के लिए आप जुड़े रहिए RJ News के साथ। नमस्कार।